नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम एक फिर नई जानकारी के साथ आपके साथ हाजिर हैं और आज हम आपको बताएंगे आप घर बैठे अपना voter card kaise bana sakte हैं। साथियों आज हम बात करने वाले हैं voter card के बारे में। अब हमें voter card बनवाने के लिए कहीं भी जाकर सरकारी ऑफिस में जाकर लाइन लगाने की आवश्यकता नहीं है। अब आप अपना voter card अपने ही घर पे घर बैठे बना सकते हैं, वो भी अपने mobile से। तो साथ तो साथियों आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, अगर आपको हमारा video पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर किया करें और लाइक करने के बाद कमेंट्स बॉक्स में जाके आप कमेंट्स ज़रूर करें। आपकी कमेंट्स हमारे लिए बहुत ही कीमती है। और साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe बटन में जाकर उसे क्लिक करें और क्लिक करने के बाद दोस्तों Bell icon में जाके बेल में ऑल करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपके मेरे सारे video के नोटिफिकेशन मिलते रहें। अब हम बताते हैं कि आप इसे कैसे बना सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम हमारे mobile के गूगल क्रोम में जाते हैं और क्रोम में जाने के बाद हम यहाँ पर टाइप करते हैं सबसे पहले nvsp। तो यह एक साइट होती है जो नेशनल वोटर की साइट है। यहाँ से आप voter card में किसी भी तरह का अपडेट कर सकते हैं। देखिए हमारे सामने आ चुका है nvsp की साइट हमने ओपन की। जैसे आप इसकी साइट ओपन करते हैं तो आपके सामने एक यह होम पेज खुल जाता है। चुनाव आयोग द्वारा संचालित की गई है, जिससे कि आप voter card बनाने के लिए आपको परेशान ना होना पड़े। तो आप इस साइट के माध्यम से अपना voter card नया बनवा सकते हैं और साथ ही उसमें करेक्शन भी कर सकते हैं। जैसे हम देखते हैं इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। हम थोड़ा सा नीचे जाएंगे और नीचे जाकर देखेंगे वोटर पोर्टल यहाँ पे दिया हुआ है। ये जो वोटर पोर्टल दिया हुआ है यहाँ पे हमें क्लिक करना है। यहीं से हम अंदर जा कर के एक अपना वोटर आईडी बना सकते हैं। जैसे हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने यह एक पेज खुलता है। अगर आप पहले से इसमें अकाउंट बना चुके हैं तो आप सीधे इसमें लॉगिन कर सकते हैं, और अगर नहीं बनाए हैं तो आप इसमें अपना नया एक अकाउंट बनाएंगे। हाँ दोस्तों, इस बात का ध्यान देना है कि हमें एक नंबर एक मेल आईडी से केवल एक ही अकाउंट बना सकते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, फेसबुक है, मेल आईडी, ट्विटर और लिंक्डइन से आप इसमें डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। आइए हम अपनी मेल आईडी से इसमें लॉगिन करते हैं। जैसे हमने मेल आईडी पे क्लिक किया तो हमारा मेल आईडी का गूगल अकाउंट आया है। हम यहाँ क्लिक करेंगे तो हम सीधे आगे बढ़ जाएंगे। जैसे ही हमने क्लिक किया हम आगे आ गए। हमारे सामने यहाँ पेज ओपन हो गया। आपने देखा इसमें हम सीधे रजिस्टर्ड हो चुके हैं हमारे मेल आईडी के थ्रू। हमें यहाँ पे पूरी टर्म एंड कंडीशन पढ़नी है। इसके बाद हमने इसे एग्री किया। जैसे हम इसे एग्री करेंगे एक वेलकम का वो बटन आएगी। इसे क्लिक करने के बाद हम इस पेज से अब अंदर के मेन पेज पे पहुंचते हैं। जैसे हम अंदर पहुंचते हैं तो यहाँ पर एक हमें अपनी प्रोफाइल की डिटेल देनी होती है। इसमें आपको अपना नाम, अपना सरनेम और अपने डेट ऑफ बर्थ और स्टेट का अपनी जानकारी भरनी होती है और साथ ही इसे यस करके आगे बढ़ना होता है। हम यहाँ पूरी जानकारी भरेंगे। हम एक बार कोई एक व्यक्ति एक ही बार प्रोफाइल बना सकता है इसमें, इसका हमें विशेष ध्यान देना। और एक प्रोफाइल से अपना ही बस वोटर आईडी आप बना सकते हैं या करेक्शन कर सकते हैं। जैसे हमने इसे सबमिट किया, अब हम अपने मेन पेज पे आ चुके हैं, अब हमारा प्रोफाइल बन चुका है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मेन पेज में बहुत सारे ऑप्शन है, करेक्शन का ऑप्शन है, साथ में न्यू वोटर आईडी का ऑप्शन है, बहुत सारे ऑप्शन है। हम न्यू वोटर आईडी में क्लिक करते हैं। जैसे हमने क्लिक किया तो हम इसके अंदर लॉगिन हो सके। यहाँ पर इन्होंने हमें नोटिस दिया और इसके बारे में कई सारी जानकारी हमें बताया कि कैसे क्या हमें बनाना है। इसे पढ़ने के बाद पूरा हम जाएंगे सीधे लेट्स स्टार्ट के बटन में और लेट्स स्टार्ट में हम आगे बढ़ते हैं और हम अपने वोटर आईडी को अप्लाई करते हैं। इसके अंदर एंट्री की तो इसमें दिया हुआ है are you applying for the voter ID first time. अगर आप पहली बार अप्लाई कर रहे हैं तो फर्स्ट टाइम में यस करें और अगर आप दूसरी बार कर रहे हैं या करेक्शन के लिए तो नो करें। हम यहाँ पर पहली बार अप्लाई कर रहे हैं वोटर आईडी बनाने के लिए, नए voter id card धारक है तो हम यहाँ पर यस करेंगे और इसे सेव एंड करके कंटिन्यू करेंगे। जैसे हम कंटिन्यू करते हैं अब हमारे सामने अगला पेज आता है, are you citizen of India, क्या आप इंडिया के सिटीजन हैं? तो यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हैं। पहला है yes I am an Indian citizen, second है I am an Indian citizen और no I am not Indian citizen. तो हम क्योंकि इंडियन सिटीजन है तो हम यहाँ पर यस करते हैं। अब यहाँ पर आपका अपना मोबाइल नंबर अपडेट करना होता है जिसमें एक ओटीपी आएगा। हमने यहाँ अपना मोबाइल नंबर डाला और सेंड ओटीपी किया। हमने जैसे ही सेंड ओटीपी किया तो हमारे पास एक ओटीपी हमारा मोबाइल नंबर पे आएगा रजिस्टर्ड। हम उसे ओटीपी के कॉलम में फिल करके और उसे आगे बढ़ाते हैं। हमने इसे फिल करने के बाद जैसे हम वेरीफाई करते हैं ओटीपी को, उसके बाद हम अगले पेज में हमारे पहुंच जाते हैं जहां पे अब आपके बारे में आपको पूरी जानकारियां भरना है। सबसे पहले हमें डेट ऑफ बर्थ यहाँ फिल करना होगा। देख सकते हैं आप सेलेक्ट ईयर, मंथ और डेट। हम यहाँ पे one by one step select करेंगे और डेट ऑफ बर्थ को पूरा फिल करेंगे। डेट ऑफ फिल करने के बाद हम आगे बढ़ते हैं और इसे डेट ऑफ बर्थ जैसे हम फिल करते हैं, अब हम उसके नीचे जाते हैं तो यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट्स मांगता है आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जिसके थ्रू आपका वोटर आईडी बनेगा। तो हमें यहाँ पर उसका नंबर, एक डॉक्यूमेंट जो भी हम यहाँ पे अपलोड करेंगे उसका नंबर फिल करना होगा और डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना होगा। हमने यहाँ पे आधार कार्ड को चूज़ किया है और आधार कार्ड का एक नंबर हमने यहाँ पर एंट्री किया है। हमें यहाँ नंबर एंट्री करना ज़रूरी होता है। आधार कार्ड नंबर डालें और डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करें। यह टू एम बी का होना चाहिए, इसका विशेष ध्यान देना है। इसलिए पहले ही हम अपने डॉक्यूमेंट्स को एक फ़ोटो खींचकर उसकी रखे रहें जिससे कि हमें इसे अपलोड करने में आसानी हो। जैसे हम इसे अपलोड करते हैं हमें आगे एज डिक्लेरेशन के लिए एक डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होता है। उसमें भी हम हमारे पास बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन है, किसी भी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर सकते हैं, चाहे वो आधार कार्ड हो या किसी और प्रकार का डॉक्यूमेंट्स जिसमें हमारी एज क्लियर लिखी हो, जो कि लिख करके voter id card में आएगी। इसके बाद हम इसे सेव एंड कंटिन्यू करते हैं। जैसे हम इसे सेव एंड कंटिन्यू करते हैं अब हम आगे और आगे पहुंच जाते हैं। उसके बाद हमारे पास एक नई विंडो ओपन होती है, अब हमें उसे फिल करना होता है। दोस्तों हमने जैसे सेव एंड कंटिन्यू किया, अब देखिए हमने आगे बढ़े और यहाँ पे एक फ़ोटो अपलोड करने का ऑप्शन आया है। अब आप जो भी वोटर आईडी में अपनी फ़ोटो चाहते हैं, एक अच्छी सी फ़ोटो फ्रंट फेस की, उससे यहाँ पे अपलोड कीजिए। फ़ोटो का साइज़ यहाँ पर दिया हुआ है, 200 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उस फोटो को हम यहाँ अपडेट करेंगे और आगे बढ़ेंगे। हम जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर सेलेक्ट जेंडर, आपका नाम यहाँ पर एंट्री करना है।
और अगर डिसेबिलिटी है किसी को तो वो यहाँ पर डिसेबिलिटी अपनी बताएगा, और नहीं है तो नो डिसेबिलिटी करेंगे, कोई विकलांग नहीं है। और इतना करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू करते हैं। अब हम फिर अगले पेज पे पहुँचते हैं। स्टेप बाय स्टेप आपको इसे सावधानीपूर्वक भरते जाना है। यहाँ पर हमें हमारे किसी घर के मेंबर का एक वोटर आईडी नंबर फिल करना है, जिससे कि वो उससे कनेक्ट हो सके। किसी भी मेंबर का आप दे सकते हैं, अगर वाइफ है तो हस्बैंड का या अपने पिता का या माता का, किसी का भी कोई भी एक वोटर आईडी नंबर आपको यहाँ फिल करना होगा। जब उसके बाद आपको यहाँ पर क्या संबंध है, रिलेटिव हैं, उसको डालना है और उनका नाम और सरनेम फिल करना है। इतना फिल करने के बाद हम फिर आगे बढ़ते हैं। हम आगे कंटिन्यू करेंगे तो हमारे सामने अब एक हमारा करंट एड्रेस का पेज ओपन होता है। यहाँ पे हमें हमारा एड्रेस जो भी है उसे सावधानीपूर्वक भरना है, क्योंकि यही एड्रेस आपके वोटर आईडी में लिखा हुआ आएगा। पूरा एड्रेस फिल करने के बाद आप किस एरिया के रहने वाले हैं, इंटर your constituency manually यहाँ पे हमें भरना होगा। इसमें आप अपने स्टेट का नाम, अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम भरेंगे और स्टेट और डिस्ट्रिक्ट का नाम फिल करने के बाद अब हम इसको आगे बढ़ाएंगे। इसमें हमें ध्यान देना है कि हम अपना एड्रेस सही ही भरें, जिससे कि हमें बाद में दिक्कत ना जाए। साथ में हमें इसमें एक एड्रेस, जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो एक एड्रेस प्रूफ देना होता है। यहाँ पे आप driving licence, ration card, Indian passport या किसी भी प्रकार का कोई भी एड्रेस प्रूफ अपना फिल कर सकते हैं। दोस्तों जैसे ही हमने यहाँ पर अपना आईडी प्रूफ अपलोड किया, उसके बाद हम अगले पेज पे पहुँचते हैं, जहाँ पे डिक्लेरेशन फॉर्म ओपन होता है। यहाँ हमें डिक्लेरेशन देना है कि हम इस एड्रेस में कब से निवास कर रहे हैं, कितने साल हो चुके हैं। तो यहाँ हम जाएंगे ईयर पे और ईयर पे जाकर के जिस सन से हम इस जगह पर निवास कर रहे हैं उसमें क्लिक कर देंगे और किस मंथ से कर रहे हैं उसे क्लिक करना होता है। यह डिक्लेरेशन देना बहुत ज़रूरी होता है कि हम कहाँ के निवासी हैं। जैसे ही हम इसको डिक्लेयर करते हैं उसके बाद हम नीचे आते हैं और नीचे के यहाँ पर एक डेट लिखी हुई है, वहाँ पे हमें अपना नाम एक एंट्री करना होता है। तो हम यहाँ अपना उस नाम एंट्री करेंगे, जो भी एप्लीकेंट है वो अपना नाम एंट्री करके सेव एंड कंटिन्यू करते हैं। जैसे हम यहाँ नाम एंट्री करके सेव एंड कंटिन्यू करते हैं दोस्तों, तो हमारे सामने एक यह फॉर्म ओपन हो चुका होता है। यह एक फुलफिल फॉर्म होता है जो कि इलेक्शन कमीशन द्वारा इशू किया जाता है, फॉर्म सिक्स। अगर आपको यह मोबाइल में सीधे देखने में दिक्कत जाएगी तो आप यहाँ मोबाइल अपना आड़ा करें और आड़ा करके इस फॉर्म को पूरा पढ़ लें। आप देखें यहाँ पर दो ऑप्शन दिए हुए हैं, एक हम यहाँ पर एडिट भी कर सकते हैं और या फिर हम इसे सबमिट करेंगे। अगर आपको लगता है कोई जानकारी गलत है तो आप एडिट में जाके एडिट करें, नहीं तो इसे सबमिट करें। जैसे ही हम इस फॉर्म को सबमिट करेंगे दोस्तों तो हम आगे पहुंच जाएंगे। आप इसे सबमिट करेंगे तो आपके सामने एक फॉर्म आ जाएगा। आप उस फॉर्म को डाउनलोड करके अपने पास रख लें एवं उसमें एक registration नंबर इशू होगा। उस registration नंबर से ही आगे आप अपने फॉर्म के स्टेटस को चेक कर सकते हैं। क्योंकि हमें हमारा पहले से वोटर आईडी बना है इसलिए हमने इसे सबमिट नहीं किया, ये सिर्फ दिखाने के लिए आपको बताया गया है। जब भी आपको आपका स्टेटस ट्रैक करना है तो आप स्टेटस ट्रैक स्टेटस में जा करके वह registration नंबर डाल के आप इसे आसानी से चेक कर सकते हैं। बस दोस्तों इसी के साथ में मैं विदा चाहूँगा। हम फिर अगली बार आपके साथ एक अपने नए video के साथ मिलेंगे ऐसे ही कुछ जानकारियों के साथ। दोस्तों अगर हमारा यह video पसंद आया हो तो इसे subscribe कर शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।